सो हलो दोस्तों बहुत बहुत स्वागते हैं अप सभी का फिरसे अपने इस नए वीडियो में और जैसे कि आपको पता है कि पार्टली पुत्रा इन्वर्सिटी के तरफ से यूजी एडमिशन का जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट था ये फर्स्ट मेरिट लिस्ट छे जुन को आना है यह सब कुछ आपको बताएंगे इसी वीडियो में सो वीडियो के लास्त तक बने रहीएगा सोगाईज अगर चैनल पे पहले बार वजिट की हो चैनल को जोड़ सब्सक्राइब कीजिएगा तक इस तरीकी के इन्फर्मेटिव अपडेट आपको इस चैनल के मादम से होनना है जैसे आप पाटले पुद्र का में पेज खुलते कुछ से खुलेगा पेज आपका ध्यान रखिएगा सारी चीजों को बेटर तरीके से करने के लिए यहां पर जो थ्री डॉट है इस पर आप हमेशा इस मोड़ पे आप इनेबल कर लिजेगा ज्यादा बेटर होग डेक्स्टॉप साइट पे चलिए इसको में इनेबल करता हूँ बैसे के लिए मैं फोन से ही आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ और इसमें सब कुछ बता रहा हूँ इसके बताने के बाद आपको एड्मिशन एग्जामिनेशन का जो सेक्शन मिलता है इस पे क्लिक करना ह और क्लिक करने के बाद आपको आजाना है फिल यूजी पीजी अड्मिशन फोन वला ओप्सन पे इस तरीके से आप पहुचचेएगा पार्टले पुटर रूजरेंए का अड्मिशन पोटल और इस पोटल का लिंक मैं आपको डिरेक्ट वीडियो के डिसकरिस्जन ब्ग्स म को मिला है आगे का प्रोस沒事 जाना है तो इसके, लिए क्या करना है इस एप्लीकेंट, लॉग इंपेट करेंगे और क्लिक करने के बद आपके पस है कि UP यूजरन में उभागा उतली में क्याॐ रिटाइडि होका क्या क्विजरनें क्विक करने का मतलोग क्याूवuman те भरने के बाद लॉग इन करेंगे चलिए हमारे पास एक डीटेल है मैं भर करके क्या करता हूँ एक लॉग इन करता हूँ सो फानली मैं अपना ID और पासवर्ड ये दोनों चीज़ पर फिल कर दिया हूँ और इसके बाद लॉग इन वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं मैंने लॉग इन वाले बटन पर क्लिक किया जैसे लॉग इन वाले बटन पर क्लिक किया यहाँ आपका नाम दिखा देगा और इसके बाद ऊपर में मिलेगा होम और हल्प का बटन आपको नीचे क्य करके इसका औउस्टम दिया गया है ध्यान रखिएगा अगर आप도 पहला वाला option नहीं मिलेगा कहने का मतलब देख सकते हैं इनको first priority मिल गया तो ये slide up इनका नहीं होगा लेकिन मा लेते हैं अगर इनको तीसरा option मिल जाता और अगर ये चाहते कि slide up करें मतलब इसमें admission लने का मन नहीं है तो slide up का भी option पाटली पुद्रा के द्वारा इस बार दिया गया है और slide up करने के लिए आपको admission नहीं लेना होता है तो slide up कैसे करते हैं ये भी बताएंगे पहले देख लेते हैं offer letter वाला चलिए इनका offer letter को download करते हैं और देखते हैं क्या-क्या इसमें detail है तो देख सकते हैं जैसे मैंने offer letter पे क्लिक किया था तो ये एक offer letter download हो गया पाठलीपोता इन्वर्सिटी provisional offer letter 2024 इनका name है और देख सकते हैं इनको मिला है AN college और यहाँ पे देख सकते हैं BSC chemistry और ये merit index इस तरीके से दिखा रहा है तो basically यही विलेटर आपको download कर लेना है और इसका print out जरूर रखिएगा क्योंकि अभी इनको admission मिलेना है फिर college में भी ये बला paper मांगा जाएगा यसलिए इसका 2-3 copy आपके पास जरूर होना चाहिए अगर नीचे के बारे में बात करें तो देख सकते हैं पर दिखा रहा है कि कौन साइन को paper मिला है और यह जो paper है M.I.C., M.D.C., A.E.C., S.E.C., B.E.C. यह सब paper आप जब college में जाएगा admission लेने के लिए तब आपको भरना है और इसका सब देख सकते confidential number है अगर admission लेने के बारे में बात करें तो admission कल से start है last day थे 13 जुन तक तो admission का यह date दिया गया है यहाँ पर कुछ conditions बगरा बताए गया लेकिन अब समझे आगए admissions की कहानी के बारे तो next के जैसे इनके example के बारे में बत करता है जैसे इनका नाम आया है AN college में अब यह आगे क्या करेंगे पहले बात यह तो अपना offer letter को download कर लेंगे offer letter download करने के बाद यह जो college है AN college इसमें यह पता लगाएंगे किसका admission online होता है या offline होता है तो AN college अलमुस्ट लगभग-लगभग सारे college का जो admission होता है वो online होता है मतलब इस college की website पर जाएंगे और form बनने के बाद उसका पैसा जमाग कर दिजेगा फिर आपका यह admission का form और इसके बाद जो पैसा जमाग कर जाएगा यह दोनों का receipt निकल जागा तो यह दोनों का print out निकल लिजेगा यह वाला offer letter और इसके साथ में अब सारे document क्या क्या इसमें document टैप का एक तो पीपी में जो form अपलाई किये यह यह जो offer letter अभी आया यह वाला इसके साथ 10 का mark set 12 का mark set clc इसके साथ migration इसके साथ अधार काड़ इसके साथ चार फोटो इसके बाद इसके साथ आपका का सर्टिफिकेट यह सारा document लेकर के फिर जिस college में आपका नाम आया है उस college की website पे कि document verification का process 25 जून के बाद स्टार्ट होगा जब document verification एक करके college का स्टार्ट होगा तो मैं फर्दर आपको बताऊंगा ठीक है यह बात हम लोग कर लिए पूरी offer letter कैसे लोगिन करता हूं मैं इनका भी merit list चेक कर रहा हूं देख सकते हैं का corner पर नाम दिखा दिया इसके बद मैं इनका merit status देखता हूं मैं merit status पर क्लिक करता हूं तो पता चलता है कि इनका जो selection हुआ है यह इनका पहला वाला college ने वह बलकि इनका TPS college गुआ है और TPS college को offer letter दिखा रहा है अब यहीं पर सवाल आता है merit list का देखेगा इसमें क्या बताया जा रहा है इनको चुकि यह college पसंद ने इनको लेना है for next mat list मतलब अगर आपको slide up करना है अगर आपको जैसे इनके case में यह तीसरा वाला अगर आपको पसंद नहीं है अगर आपको ऊपर का चाहिए याद रखेगा हमेशा जब भी slide up होता है तो ऊपर के तरफ नीचे के तरफ नहीं जाएगा ठीक है second mat list आएगा भी तो नीचे व बस एक बर इस पर क्लिक कर दिए आई वांट तो consider for next mat list यह आपका slide up मोड में चला जाएगा तो यह बहुत simple है इस बर का process slide up मोड में कैसे करते यह भी आप समझ गया होगा ठीक है उमीद करते है कैसे चेक करना यह समझ में आ गया होगा कैसे admission है यह समझ में आ गया admission में document क्या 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 लगता है यह समझ में आ गया और slide up की जिनको जरुवत है उनको slide up कैसे करना यह समझ में आ गया क्या करना है हमसे contact करना है 9065179925 और जिस भी college में जिस subject आप लेना चाहरे है आप उस subject में उस college क्या कर सकते हैं ले सकते हैं मिलते हैं आने वाले वीडियो में इस वीडियो कमेंट करता हूं सो मच थैंक्यू